Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं श्वेता शर्मा आज आपको राग भैरव का 50 स्वरों तक विस्तार कराने वाली हूँ। जैसे कि Class 12th में राग भैरव सिलेबस में है, उसमें 50 स्वरों तक विस्तार करने के लिए आएगा, तो आपको मैं वो करना सिखाऊंगी। बहुत ईजी मेथड से आपको करना सिखाऊंगी। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो उनको लाइक करें और शेयर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं 50 स्वरों तक विस्तार। राग भैरव, सबसे पहले हमें ये देखना होगा उसके आरोह अवरोह पकड़ क्या है। बहुत ही इजी से, इसके लिए आपको अलग से कोई भी स्वर याद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने आरोह अवरोह पकड़ लर्न किए हुए हैं तो उन्हीं से ही आप swar vistar कर सकते हैं। जैसे कि इसके आरोह अवरोह हैं सारे गामा पाधा नीसा सानी धापा मागा रेसा। इसमें रेधा कोमल होते हैं, जहाँ भी रे और धा दिखते हैं आपको उनको अंडरलाइन करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपका swar vistar गलत माना जाएगा क्योंकि उसमें रेधा कोमल नहीं होगा तो it means राग भैरव नहीं है। इसमें वर्जित स्वर कोई भी नहीं है, तो सारे सातों स्वर का प्रयोग इसमें किया गया है। आरोह सारे गामा पाधा नीसा रेधा कोमल के साथ, सानी धापा मागा रेसा रेधा कोमल के साथ, और पकड़ है गामा धा धा पा गामा रेसा। सबसे पहला तरीका है कि आप आरोह अवरोह पकड़ को डबल कर दीजिए, तो डबल करने से आपके 50 तक स्वर हो जाएंगे। अगर 50 स्वर नहीं होते हैं तो आप बीच में कोई भी स्वर रिपीट कर दीजिए, रिपीट दोबारा से कर दीजिए। जैसे आपने डबल किया सासा रे रे गा गा मामा पापा धाधा नीनी सासा, मामा पापा धाधा नीनी सासा, ये दोबारा से रिपीट कर दीजिए। तो इस तरीके से आपके 50 स्वर हो जाएंगे। या दूसरा तरीका है, आप सबसे पहले आरोह को डबल कीजिए, फिर आरोह को सिंगल लिखिए। पहले आरोह डबल सासा रे रे गा गा मामा जो लिखा है डबल करके फिर आरोह को सिंगल लिखिए, फिर दोबारा से आप अवरोह को डबल लिखिए और अवरोह को फिर सिंगल लिखिए। इसके बाद आरोह अवरोह आप एक साथ लिख देंगे। तो मैंने ये लिखकर आपको दिखाया हुआ है, जैसे सासा रे रे गा गा मामा पापा दादा नीनी सासा। देखिए मैंने इसमें रे और धा कोमल किए हुए हैं, तो ये रे धा कोमल करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ इसमें आपको ज़ीरो मार्क्स मिलते हैं अगर आप नहीं कोमल करते हैं। सा रे गा मा पा धा नी सा, आप फिर मैंने इसको सिंगल लिखा है, फिर अवरोह को डबल सा सा नी नी धा धा पापा मामा गा गा रे रे सा सा, फिर सा रे गा मा पा धा नी सा सा नी धा पा मा गा रे सा, इसको मैंने एक साथ आरोह अवरोह को एक साथ लिख दिया है। दूसरा तरीका ये है, अगर आप इस इस तरीके से भी नहीं करना चाहते हैं तो आप अपने पैटर्न से कर सकते हैं कुछ भी। जैसे मैंने अलंकार बनाने सिखाए हुए हैं, अलंकार बनाने में कुछ भी आप सेट कर दीजिए, जैसे सा रे गा रे गा मा, सा रे गा रे गा मा गा मा पा मा पा धा पा धा नी धा नी सा सा नी धा पा मा गा रे सा, कि एक बार कोई सा अलंकार इसमें सेट कीजिए, ये सिंगल लिख दीजिए। फिर आप इसमें अलंकार सेट कीजिए, आरोह को सिंगल लिख दीजिए। तो किसी भी तरीके से आप इनको बना सकते हैं, वो भी करेक्ट होगा। बस क्या, बस आपके राग के स्वर राग के अकॉर्डिंग होने चाहिए।
तो इस प्रकार हमारे राग भैरव के 50 स्वरों तक विस्तार कंप्लीट हुआ।